हेलो गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल इससे पहले आप लोगों ने मेरे चैनल पर देखा होगा मैंने दो बाइकों का ABS टेस्ट कर रखा था एक पलसर RS200 और दूसरी Duke 390 गा तो बड़ी सेग्मेंट की बाइक में ABS कैसे काम करता है यह आप लोगों को पता होगा लेकिन आज मेरे पास है यह अपाचे 162V एक्चली गवर्मेंट का यह रूल आया है कि 1500 CC या उससे उपर CC कटेगरी की जितनी भी बाइक्स है उसमें ABS देने लगी है 1500 CC प्लस कटेगरी की जो बाइक्स हैं तो हमारे पास आज अपाचे 162V है और इसका मैं टेस्ट करने वाला हूं कि क्य इसका ABS perfectly काम कर रहा है या companies सिर्फ नाम के लिए ABS दे रही है मतलब ABS के नाम पे ABS दे दिया है लेकिन proper work कर रहा है या नहीं कर रहा है वो आप देखो कि इस वीडियो में कि अज दो अज दो अज आज का वेदर देख लो बारिश हो रही है रोड भी गीली है और यह रही ABS की रिंग मैं आपको दिखा देता हूँ सिंगल चैनल ABS है पीछे डिस्क भी नहीं है तो यह वाली बाइक में सिर्फ ABS मिलता है आपको सिंगल चैनल क्योंकि फ्रेंट में डिस्क अवेलबल है ऑप्शन डूल डिस्क का था लेकिन लिया नहीं किया है और 160cc है इसलिए इसमें ABS म सsmalまり, की पेलारी कियां आपकूअ चाहले है यां कर रहा है या नहीं है तो और प्रेंट करते हैं टो एक रॉंड मारते हैं पहले हवा test dhp क्या ब्रेकिंग अच्छी है या नहीं है कैसे काम कर रही है जल्या बाहितन मैं बाइक जलदी सीख लीग студ gibt अब देखते हैं ब्रेक अपलाई करके एक दो बार नॉर्मली मैं सोच रहा हूँ चेक कर लेते हैं पहले तो पीछे की ब्रेक में अब पीछे का ब्रेक भी नहीं लग रहा है क्योंकि रोड बहुत ही की लिए अब एक बार थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं 40 की स्पीड में है और वाउ बाइक स्लिप नहीं हुई एक बार और ट्राइ करते हैं इस बार स्पीड थोड़ी सी जाधा करेंगे हम करीब 50 की स्पीड करेंगे वैसे था तो आज हमारा शूट काफी अच्छी ची बाइक साने वाली थी या लेकिन इस बारिश ने सारा काम खराब कर दिया तो मैंने सुझा लाओ एबियस कर लेते हैं कुछ तो पता चलेगा कुछ तो नॉलिजबल चीज पता चलेगी कि एबियस परफेक्क काम कर रहा है या नहीं कर रहा है हम भरोसा करके ब्रेक मार सकते है या नहीं मार सकते हैं ये पता होना बहुत जरूरी है कि क्या आपकी बाइक भरोसे मंद है या नहीं चलो अब थोड़ा सा सननाटा हो गया है तो पचास की स्पीट पे अब हम ब्रेक अप्लाई करेंगे पचास पहुंच गया है पचास पहुंच गया है पचास पहुंच गया है वाव बिल्कुल भी स्लिप नहीं हुई है बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया काम किया इस बार तो इस बार मैं उधर से आ रहा हूँ ठीक है गोलू शाहिए से रिकॉर्ड कर लेना तो इतनी दूर मैं आइट इंग सत्तर पहुंच जाओंगा तो चलो चलते हैं पचास, साथ और ये सत्तर पहुंच गया हूँ वाह, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही पर्फेक्ट यार बिल्कुल पर्फेक्ट रुका हूँ एक लास्ट अटेम्ट मैं करूँगा हैंडट प्लस की स्पीड में और सडन ब्रेक अप्लाई करूँगा पिछला ब्रेक नहीं चूँँगा क्योंकि पिछला ब्रेक चोओंगा तो स्लाइड होगा पक्का है तो फ्रंट ब्रेक पे पूरा भरोसा कायम करते हुए मैं ब्रेक सप्लाई करूँ और देखूंगा कि अबियास कैसा काम कर रहा है तो यह लास्ट एटेंप्ट है को दू है और इंडड की स्पीट पर ब्रेक मारूँगा ठीक है अचानाए कि दीरे दीरे अप्लाई करें एकडम से ही एकडम से हां है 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 टो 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 तु तो तो नहीं पाँची लेकिन नैंटी थी पहुँच गई थी और इतने पर ब्रेक अप्लाई करने पर बिल्कुल कॉंफिडेंस आ गया मुझे कि बाइक बिल्कुल भी स्लिप नहीं किये तो अभी साइड में रोपते हैं सो गाइस यहां आप लोगों ने देखा कि मैंने तीन से चार अटेंट किये अलग अलग स्पीड पे पहले 40 पे किया फिर 50 पे किया फिर 80 पे किया फिर 100 पे किया और रोट गीली भी है इसका मतलब है कि ABS बिल्कुल पर्फेक्ट काम कर रहा है तो अगर आप भी ऐसी किसी सिचुएशन में हो जिसमें आपको पैनिक ब्रेकिंग करनी पड़ जाती है एबियस वाली बाइक्स में तो ABS की वज़े से आप बच जाओगे इसके टोने से आती है तो यह चीज होने से ABS आपको बचाता है चाहे मौरंग हो चाहे जो हो चाहे रोट गीली हो अगर आप पैनिक ब्रेकिंग करते हो तो अगला वील लॉक नहीं होता है पूरी तरीके से जिसकी वज़े से आप बच जाते हो गिरने से तो जिन लोग को नहीं पता है मैं बता देना चाहता हूं कि ABS का में काम क्या होता है वज़से पहले मैं बता चुका हूं लेकिन फिर से बता दे रहा हूं ABS का काम यह होता है कि यह जो वील है पहले जब डिस्क आती थी तो आप जब भी ब्रेक अप्लाई करते थे और सड़न ब्रेक की वज़े से पूरा वील हो जाता था और जैसे ही वील लॉक होता है वील सरक जाता है अपनी जगह से तो वील सरक जाता है मतलब रोड से सरक जाता है जिसकी वज़े से आप गिर जाते हो लेकिन ABS का काम यह होता है कि यह वील को लॉक नहीं होने देता है यह स्पीड सेंसर है स्पीड को सेंस करता है और उसके बाद इसको अगर लगता है कि इस स्पीड पर वील लॉक होने के बाद बाइक गिर सकती है तो ये तुरंट ब्रेक को छोड़ देता है और फिर से पकड़ता है और ये प्रोसीजर बहुत ही फास्ट होता है मतलब कुछ मिली सेकंड्स में हो जाता है जिसकी वज़े स ABS काम भी बहुत अच्छा करता है और बाइक रुक भी जल्दी जाती है तो इसी वज़े से आप गिरने से बच जाते हो तो अगर आप भी प्लान कर रहे हो ऐसी कोई छोटी सेग्मेंट की बाइक जिसमें ABS आता है और कन्फ्यूज हो कि ABS के साथ जाएं थोड़ा पैसा बचा में ABS मत छोड़ना अगर कोई ऐसी बाइक है जिसमें ABS है तो ABS आप्शन के साथ जाना क्योंकि लाइस सेविंग चीज है यह बहुत ही जादा काम आती है रियल लाइफ में बहुत ही जादा बागी उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा है लाइक करो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो फॉलो करो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मिलते नेक्स वीडियो में तिल दन बावाइब राइड एंड ड्राइब सेव बागी है अर वीडियो में प्रभूंस तिक्स वर्ट प्लस तिक्स